जय श्री राम। आपका आपके YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं ललित शर्मा। आज आपको वास्तुशास्त्र की एक और विदिशा के बारे में जानकारी देंगे। उस विदिशा को हम दक्षिण पूर्व विदिशा या आग्नेय कोण कहते हैं। आग्नेय कोण से आप जान ही गए होंगे कि आग्नेय से मतलब अग्नि, अर्थात आज इस वीडियो में हम अग्नि से रिलेटेड कुछ बातें जानेंगे और जानेंगे कि अग्नि कोण या आग्नेय कोण हमारे लिए किस प्रकार से लाभदायक है। तो वीडियो शुरू करते हैं। पूर्व एवं दक्षिण दिशा के मध्य में होने के कारण इस कोण में अग्नि तत्व प्रमुख माना गया है। इस कोण का संबंध स्वास्थ्य के साथ भी है। हमारे घर में यदि यह कोण दूषित है तो घर में रहने वाले सभी सदस्यों का स्वास्थ्य किसी न किसी रूप में खराब रहता है। प्राय यह भी पाया गया है कि इसमें रहने वाले मनुष्यों के परिवार के रोग जाने का नाम तक नहीं लेते। आग्नेय कोण को दूषित होने से अग्नि द्वारा हानि या भय भी बना रहता है। अग्नि कोण में हमें कभी भी शयन नहीं करना चाहिए, अर्थात अग्नि कोण में कभी भी सोना नहीं चाहिए। यहाँ रहने पर अग्नि एवं आकस्मिक दुर्घटनाओं की संभावना बहुत बढ़ जाती है। तो दोस्तों, आज हमने आपको दक्षिण पूर्व अर्थात आग्नेय कोण के बारे में जानकारी दी। तो मैं मानता हूँ कि अब इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि आपका अग्निकोण किसी भी प्रकार से दूषित ना हो, वो बिल्कुल स्वच्छ रहे और कोई भी घर का सदस्य अग्निकोण में ना सोए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही।
तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय श्री राम।